दोस्तों, हम अपने बालों में लगाने के लिए हेयर ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह मसाज करने के लिए मसाज ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक तेल ऐसा भी है जो सेक्स पावर बढ़ाने के काम आता है? एक ऐसा तेल जो मर्दों की पहली पसंद होता है। लेकिन नारियल और आंवले की तरह यह तेल किसी पेड़ से नहीं उगता। यह तेल एक छिपकली से बनाया जाता है। दोस्तों, आपने बचपन से लेकर आज तक कई ऐसी चीजों के बारे में सुना होगा जिनको आपने कभी देखा नहीं होगा, और यकीनन जब आपको पता चलेगा कि वो कैसे बनती हैं और किससे बनती हैं तो आप भी हैरान हो जाएंगे। ऐसा ही एक तेल है जिसके बारे में आपने कई बार सुना होगा। दुकानों या राह चलते ठेलों के पास आपने सांडे के तेल के शीशियों को जरूर देखा होगा। जी हाँ, इस तेल का नाम है sande ka tel. लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह sande ka tel किससे और कैसे बनता है? दोस्तों, आपका क्या रिएक्शन होगा अगर मैं कहूं कि सांडे का तेल छिपकली से बनाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, सांडे का तेल छिपकली से ही बनाया जाता है, लेकिन कैसे बनाया जाता है और क्यों बनाया जाता है, उसका इस्तेमाल कहां और कैसे करते हैं, इसका इस्तेमाल करने से क्या-क्या हमें फायदे होते हैं, ये जानने के लिए हमारे साथ आज के इस वीडियो में बने रहिए। वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी होने वाली है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं सांडे के तेल के बारे में सब कुछ। दोस्तों, सांडे के तेल के बारे में जानने के लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि आखिर सांडा होता क्या है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि सांडा होता क्या है। दरअसल सांडा नाम की छिपकली के वसा से ही सांडे का तेल बनता है। सांडा रेतीले इलाकों में पाए जाने वाला एक बड़ा सा छिपकली होती है। यह दिखने में सामान्य छिपकली से काफी बड़ी होती है। यह सांडा छिपकलियां भारत में राजस्थान और उसके आसपास के मरुस्थल में ज्यादा संख्या में पाई जाती हैं। सांडे का तेल बनाने के लिए इन छिपकलियों को मारना पड़ता है और इसके अंदर मिलने वाली ग्रंथि में मौजूद वसा से सांडे का तेल तैयार किया जाता है। दोस्तों, आपको बता दें कि ऐसा माना जाता है कि सांडे की तेल सेक्स समस्याओं को दूर करता है। सेक्स पावर और आदमियों की मर्दाना ताकतों को बढ़ाने के लिए सांडे का तेल इस्तेमाल में लाया जाता है। इसके अलावा सांडे का तेल इस्तेमाल करने से लिंग की कमजोरी भी दूर होती है। आदमियों में शीघ्र पतन, स्तंभन दोष और लिंग की नसों में होने वाले ढीलेपन जैसी समस्याओं को भी दूर सांडे का तेल इस्तेमाल करके किया जाता है। सांडे का तेल इस्तेमाल करने से सेक्स के समय उत्तेजना बढ़ जाने का दावा भी किया जाता है। इसके अलावा सांडे के तेल से लिंग के साइज, उसकी मोटाई आदि की समस्या को भी दूर करने का दावा किया जाता है। दोस्तों, सांडे का तेल कैसे बनाया जाता है, आइए आपको बताते हैं। सांडे का तेल बनाने के लिए सांडा छिपकली को मारना पड़ता है, तो ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं। सांडा छिपकली गर्म रेगिस्तान में पाई जाती है और इसलिए इसके शरीर में मिलने वाली वसा काफी गर्म होती है। सांडा की पूंछ के नीचे एक छोटी सी ग्रंथि होती है। इसी ग्रंथि में सांडे का तेल पाया जाता है। इस ग्रंथि को पहले तो पूंछ से अलग किया जाता है और इसके बाद इस ग्रंथि को पिघलाया जाता है। इसके पिघलाने से ही सांडे का तेल बनकर तैयार हो जाता है। लेकिन इस तेल को बनाने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है।
सांडे का तेल बनाने सांडे की इस ग्रंथि को गर्म करने से पहले पानी में खौलाया जाता है और फिर ठंडा करके इसे अलग तेल बनाया जाता है। सांडे का तेल बेचने वाले आपको शीशियां लिए हुए सड़कों के किनारे मिल जाएंगे या फिर टेंट में जड़ी बूटियों से इलाज करने वाले वैद्य के पास भी सांडे का तेल मिल जाता है। हालांकि एक्सपर्ट का कहना है कि सांडे का जो तेल बाजार में मिलता है वो असली तेल नहीं होता, बल्कि उसमें मिलावट होती है। सांडे का असली तेल मिलना बहुत ही मुश्किल होता है और जब से सरकार ने सांडे के तेल पर बैन लगाया है तब से तो इस तेल को बाजारों में ढूंढना ही मुश्किल हो गया है। ऐसे में अब यह तेल पुराने हकीमों, खानदानी वैद्यों के पास ही मिल सकता है। दोस्तों, सांडे का तेल इस्तेमाल करने के क्या-क्या फायदे हैं, ये कैसे बनाया जाता है, ये तो हम आपको बता चुके हैं, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि सांडे के तेल में ऐसे कोई भी फायदे नहीं मिलते जिनका दावा किया जाता है। कहा तो ये भी जाता है कि सांडे का तेल लगाने से कई तरह के साइड इफेक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। कई रोगियों को तो सांडे का तेल जिस जगह पर इस्तेमाल किया गया वहां प्लास्टिक सर्जरी तक करानी पड़ गई थी। एक्सपर्ट्स की माने तो सांडे से मिलने वाली वसा बाकी जानवरों से मिलने वाली वसा के जैसा ही होता है और इसमें कुछ भी खास नहीं होता। दोस्तों, भारत में भले ही सांडे के तेल पर बैन लगा हो, मगर भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान में आज भी लोग सांडे के तेल बेचने का ही धंधा करते हैं। कई लोग तो रोजी रोटी भी इसी से कमा रहे हैं। ये सांडे छिपकली जिनके तेल से ये लोग अपना घर परिवार चलाते हैं, पाकिस्तान के लोग पीढ़ी दर पीढ़ी सांडा छिपकली का शिकार करके उनका तेल बेचते आ रहे हैं। सांडे का तेल निकालने के लिए इन सांडा छिपकलियों पर बहुत जुल्म होता है। ये मासूम जानवर जो गर्म रेगिस्तान में अपना जीवन गुजर बसर करते हैं, इंसानों द्वारा अपने फायदे के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान में आपको लाहौर जैसे बड़े शहरों की गलियों के दुकानों पर ये सांडा बैठे हुए मिल जाएंगे, मगर ये कहीं भी आने जाने लायक नहीं होते, क्योंकि सांडा पकड़ लाने वाले लोग इन छिपकलियों की कमर की हड्डी तोड़ देते हैं, जिसकी वजह से ये चल फिर नहीं पाते। English में सांडा छिपकली को स्पाइनी टेल्ड lizard भी कहा जाता है। सांडा छिपकली वैसे तो शाकाहारी जीव है, मगर कभी-कभी ये टिड्डे भी खा जाया करती है। भारत में एक नर सांडे की लंबाई 40 से उनचास सेंटीमीटर होती है। नर के आकार में मादा थोड़ी लंबी होती है। नर सांडा की पूंछ लंबी होती है। ये नर अपनी लंबी पूंछ के कारण ही आसानी से पहचाने जा सकते हैं। एक नर सांडा की पूंछ उसके शरीर की लंबाई के बराबर या फिर थोड़ी अधिक होती है। नर सांडा की पूंछ शोर पर नुकीली होती है। मादा सांडा की पूंछ उसके शरीर से छोटी होती है और, और सिरे पर मोटी भी होती है। भारत में ये सांडा राजस्थान के रेगिस्तानी और गुजरात के कच्छ में पाए जाते हैं। दोनों ही क्षेत्रों में पाए जाने वाली सांडा की प्रजाति अलग-अलग होती है। इनमें रंग का बड़ा अंतर होता है। ऐसा देखा गया है कि जैसे राजस्थान में पाए जाने वाले सांडे की पूंछ के दोनों तरफ शल्क में और पिछले पैरों की जांघों का हल्का चमकीला नीला रंग होता है, जबकि कच्छ के नमक मैदानों में पाए जाने वाले इन सांडों का रंग ऐसा नहीं होता। दोस्तों, सांडे के तेल में मर्दानगी ताकत के अलावा भी शरीर के कई अन्य हिस्सों में भी मसाज करने से कोई समस्या हल हो जाती है।
ऐसा दावा किया जाता है कि मांसपेशियों में सूजन और हड्डियों में दर्द पर भी ये सांडे का तेल उपयोगी होता है, मगर ये तो सिर्फ दावे हैं उन लोगों के जो इन्हें बेचते हैं, मगर एक्सपर्ट्स का अभी तक इस मामले में कोई प्रमाण नहीं है। लेकिन भारत में सांडा छिपकली विलुप्त प्रजातियों में से एक है, इसलिए यहाँ सांडा छिपकली का शिकार करना या सांडे का तेल निकालकर बेचना कानूनी तौर पर बैन है। लेकिन पाकिस्तान में जोरों शोरों से आज भी ये काम होता है और सांडे के तेल का खुलेआम व्यापार किया जाता है। दोस्तों, आपकी राय क्या है? क्या किसी इंसानी फायदे के लिए किसी मासूम जानवर का शिकार करना सही है? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस तरह के दिलचस्प वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।